सब्सक्राइब कीजिए मेस एस्पेशल को और दवाईए इस घंटे को ताकि दैनिक रासी फल की बीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके मेस रासी वालों का आज का रासी फल यणी की 5 अगस्त 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आज के बेडियों की सुरुआत करते हैं लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 5 अगस्त 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है दूतिया नक्षत्र है धनिस्ठा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है बुद्ध बारे आज के दिन सुर्य उदय हो रहा है 5 बज के 44 मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है 7 बज के 8 मिनट में रितू है वर्सा आज का दिन काल है 13 घंटे 27 मिनट 43 सेकेंड का महिना है भादर पद आज के दिन सुभ समय नहीं है असुभ समय शुरू होता है बारह बजे पीएम से बारह बज के तिरपन मिनट पीएम तक राहु काल शुरू होता है बारह बज के 26 मिनट पीएम से दो बज के 7 मिनट पीएम तक आज के दिन दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्य साली रंग भाग्य साली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुनें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपके जीवन में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस्या नहीं हो लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुने मित्रों सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके आज के दिन के कामकाज काड़ी च्छत्र बेपार बिवसाई के बारे में मित्रों कामकाज के द्रिष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए सामाननी रहेगा आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को सुरू करने के द्रिष्टी कौन से आपका शमय बहुत जियादा बेहतर नहीं रहेगा अगर संभब हो पॉसिबल हो तो आज के दिन से अपने काम की सुरुवात बिलकुल भी ना करें वैसे अगर आपके दामपत्य जीबन की बात करें तो बैबाहिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बिहतर और सांदार है आज के दिन आपके जीबन साथी के साथ आपका शम्बंध बहुत ही जयादा मजबूत बिहतर और सांदार होगा इसके बाद है आपका प्रेम शम्बंध मित्रों आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो मुलाकात करने के बाद आपका प्रेम शम्बंध बहुत ही जयादा रोमांचक होगा तो आज के दिन अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मिलने का प्रेयास अवश्य करें इसके बाद है आपका घर पडिवार तो पडिवारिक जीवन के दृष्टी कौन से आपका शम्बंध सामान निसे थोरा सा नीची है आज के दिन कोई भी गोपनिय जानकाडी अगर आप अपने घर पडिवार वालों से सेयर करना चाहते हो तो गोपनिय जानकाडी सेयर करने से आपको बचना होगा क्योंकि आज के दिन अगर आप कोई बिक्तिगत जानकाडी अपने घर वालों से साज़ा करते हो तो इस वजह से आने वाले समय में आपको पड़े सानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामाने से बहुत जयादा नीचे है आज के दिन आप अपने रहन सेहन अपने खान पान के परती साबधानी बरतने का प्रयास करें इसके बाद है आपका धन समपती मित्रों आज के दिन अपने फिजूल खर्ची पे अपने फालतू के खर्चे पे आपको कंट्रोल करना होगा जहां आविशिक्ता हो पैसे खर्च आपो वहीं करें और जहां आविशिक्ता नहीं हो वहां पैसे खर्च करने से आपको बचना होगा इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए सुभ रंग और सुभ अंक क्या है आज के दिन आपके लिए भग्यसाली रंग है भुरा और सलेटी आज के दिन आपके लिए भग्यसाली अंक है छे यनी की सिक्स इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर होगा तो उपाई बहुत ही ज्यादा आसान है आज के दिन आप महादेब की पूजा करें सिबसंकर संभू की पूजा करें आपका शमय सांदर हो जाएगा तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद जेस याराम